नमस्कार, स्वागत है आपका उत्तराखंड की खबरों में। मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी यूक्रेन में रह रहे उत्तराखंड के लोगों की सुरक्षा के संबंध में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से फोन पर वार्ता की है, जिसमें डोभाल ने ही कहा है कि भारत सरकार यूक्रेन में रह रहे सभी भारतीयों की सुरक्षा सुनिश्चित कर रही है। देश लौटने के इच्छुक भारतीयों की सुरक्षित वापसी के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री को यूक्रेन में रह रहे उत्तराखंड के छात्रों और अन्य लोगों की सुरक्षा के प्रति आश्वस्त भी किया है। आपको बताते चले कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यूक्रेन में ही निवासरत उत्तराखंड के लोगों की सुरक्षा के संबंध में ही अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की है। उन्होंने अधिकारियों को विदेश मंत्रालय के लगातार संपर्क में रहने के भी निर्देश दिए हैं। उन्होंने यूक्रेन में रह रहे उत्तराखंड के छात्रों और नागरिकों के परिजनों से भी लगातार संपर्क बनाए रखने की भी बात कही है। यूक्रेन मामले में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने भी गहरी चिंता जताई है। उन्होंने कहा है कि इस मामले में भारत सरकार निश्चित तौर पर ही बातचीत कर रही होगी, लेकिन प्रधानमंत्री को देशवासियों को आश्वस्त करना चाहिए कि वहाँ फंसे नागरिकों को निकालने के लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं। पूर्व सीएम हरीश रावत ने यह भी कहा, यूरोपीय देश की धरती से तीसरे विश्व युद्ध की भूमिका बन रही है और ये अचानक नहीं हुआ है, लंबे समय से ऐसी स्थितियाँ बन रही थी। पिछले कुछ हफ्तों से ही स्पष्ट हो गया था कि युद्ध होगा और ऐसी स्थिति में भारतीय नागरिकों को निकालकर सुरक्षित स्थान पर ले जाना केंद्र सरकार का पहला दायित्व है। और उत्तराखंड के भी तमाम छात्र वहां अध्ययन करने गए हैं और वो भी फंसे वहीं पर हैं और उनके माँ-बाप और प्रत्येक देशवासी बहुत ज्यादा चिंतित है। वहां छात्र बहुत दिक्कत में हैं। केंद्र सरकार की बातचीत कर वहां फंसे छात्रों को निकाल सकती है। कहा कि हमें अपनी अर्थव्यवस्था की चिंता करनी चाहिए और यूक्रेन के साथ हमारे आर्थिक स्वार्थ बहुत गहराई से जुड़े हैं। भारत की अर्थव्यवस्था पर निश्चित तौर पर इस युद्ध का ही दुष्प्रभाव पड़ने जा रहा है और प्रधानमंत्री को देश को आश्वस्त करना चाहिए और किस प्रकार से सरकार दुष्प्रभाव को ही रोकने के लिए कदम उठाने जा रही है। रूस और यूक्रेन के बीच जंग में देहरादून के 32 छात्र छात्राएँ राजधानी कीव के ही अलावा खार्किव, लिविव जैसे शहरों में ही फंसे हुए हैं। सेना की ओर से तैयार किए बंकरों, रेलवे स्टेशनों के सबसे शरण लेने के लिए ही लोगों का दूतावास की ओर से किसी भी तरह को पोलैंड की सीमा तक पहुंचाने को कहा गया है, लेकिन वहां जाने वाली सड़क पर 25 किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ है और यहां कई तो पैदल ही पोलैंड की सीमा की ओर चल रहे हैं। आपको बता दें कि गाजियाबाद निवासी विनीत कुमार चौधरी, उत्तराखंड के सूर्यांश सिंह बिष्ट और ओसामा कुरैशी, बिहार निवासी छात्र जितेश आशुतोष और राजस्थान निवासी राजेंद्र कुमार, गोपाल और अंकित की मां ने ही सहित उनकी कई साथी पोलैंड की सीमा तक पहुंचने के लिए पैदल ही रवाना हो गए हैं। पूरे यूक्रेन से ही भारी संख्या में लोग पोलैंड की सीमा पर पहुंच रहे हैं। इसके चलते ही गाड़ियों की जो गंभीर संकट है वो भी खड़ी हो गई है। यूक्रेन और रूस के बीच चल रही घमासान लड़ाई के बीच ही 250 भारतीय छात्रों को इंडियन एम्बेसी के सुरक्षित रोमानिया पहुंच दिया है। आपको बता दें कि जहां से ही इन सभी को जल्द एयरलिफ्ट कर दिया जाएगा। यूक्रेन में पढ़ रही श्रीनगर की आकांक्षा कुमारी ने बताया कि वो अपने सभी साथियों के साथ सुरक्षित रोमानिया पहुंच चुकी हैं। आकांक्षा ने बताया है कि पिछले दो दिन उसने और उसके सभी साथी ने बहुत कष्ट से गुजारे हैं। वो दो दिन से बंकर में ही थे, एटीएम वहां काम नहीं कर रहे थे, खाने पीने की कमी आ गई थी, लेकिन अब सब कुछ ठीक है। वे रोमानिया से जल्द अपने देश भारत आने वाले हैं। परिजनों ने बताया है कि आकांक्षा शुक्रवार को आने वाली थी, लेकिन हवाई अड्डों के युद्ध से ही प्रभावित होने और यातायात की समस्या होने की वजह से यात्रा रद्द हो गई थी। श्रीनगर शहर की आकांक्षा कुमारी और रोहित वर्मा यूक्रेन के ही एक शहर में मौजूद बोकोयान स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी से ही मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं। और आपको बता दें कि रोहित एमबीबीएस तृतीय और आकांक्षा द्वितीय वर्ष में ही अध्ययन है और रोहित की भी शुक्रवार को वतन वापसी का टिकट था, लेकिन बुकिंग रद्द हो गई।